दोस्तों, आचार्य चाणक्य की नीतियाँ संसार की सर्वश्रेष्ठ नीतियों में से एक मान जाती हैं। आचार्य चाणक्य एक श्रेष्ठ अर्थशास्त्री होने के साथ साथ एक महान राजनीतिज्ञ एवं कूटनीतिज्ञ थे। उनके द्वारा बताई गई चाणक्य नीति को सीखने से आप जीवन की किसी भी समस्या को आसानी से सुलझा सकते हैं। साथ ही साथ चाणक्य नीति का ज्ञान आपके लक्ष्य को पूरा करने में सहायक सिद्ध हो सकता है। दोस्तों, यदि आप अपने रूठे प्यार को मनाना चाहते हैं, आप जिससे प्यार करते हैं वह आपसे प्यार नहीं करता, वह आपसे बातें नहीं करना चाहता, लेकिन आप उसे पाना चाहते हैं, आप उसे हासिल करना चाहते हैं, आप अपने प्यार को पाना चाहते हैं, चाहे वह पुरुष हो या महिला हो, आपका प्यार खुद आपके पास आएगा, आपसे बातें करना चाहेगा। आपका प्यार आपसे रूठ गया है, आप उसे मनाना चाहते हैं तो आप इस उपाय को करके अपने प्यार को पा सकते हैं। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इस उपाय के बारे में आपको क्या और कैसे करना है। दोस्तों, आपको किसी गलत नीयत से इस उपाय को नहीं करना है, आपको सच्चे दिल से आपको इस उपाय को करना है, आपको अपने साफ मन से इस उपाय को करना है, आपको किसी गलत नीयत से नहीं करना है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इस उपाय के बारे में। दोस्तों, इसके लिए आपको नारियल और थोड़ी सी मात्रा में सिंदूर आपको लेना है। इसके बाद दोस्तों, नारियल के ऊपर सिंदूर का छिड़काव करके आपको अपने प्यार का नाम लिखना है, उस पुरुष या महिला का नाम लिख देना है जिसे आप पाना चाहते हैं, जिसे आप प्यार करते हैं। अपने प्यार का नाम लिखने के बाद उस नारियल को आप तोड़ दें। जब उसके दो से तीन टुकड़े हो जाएं तो आप उन टुकड़ों को लाल रंग के वस्त्र में बांधकर चलते हुए पानी में फेंक दें। आप जैसे ही उस पानी में फेंक देंगे, उसे पानी में फेंक देंगे तो आपका प्यार आपके पास आएगा, आपसे बातें करना चाहेगा। बस आपको इतना ही करना है, इतना करते ही ये उपाय हो जाएगा। दोस्तों, याद रखिए, आपको इस उपाय को गुरुवार के दिन करना है, सुबह आठ बजे से लेके दोपहर के दो बजे तक। तो दोस्तों, आप इस उपाय को एक बार अवश्य करें, जैसे करने के बाद आप अपने प्यार को पा सकते हैं, अपने रूठे प्यार को मना सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। अगर आप भगवान श्री krishna जी के सच्चे भक्त हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जय श्री krishna राधे राधे जरूर लिखें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।